हेलो जी, कैसा है? This Lakshay. तो हम आ चुके हैं हमारे DBMS के लेक्चर नंबर फोर पर और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Extended ER Features के बारे में। ठीक है, लास्ट लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर थ्री पर हमने बेसिक ईआर के सारे फीचर्स पढ़ लिए, सारी नोटेशंस, किस तरीके से ER Diagram में डिफरेंट डिफरेंट नोटेशंस यूज होती हैं, एंटिटी को कैसे बनाते हैं, एट्रीब्यूट्स क्या है, एट्रीब्यूट्स को कैसे शो करते हैं, Cardinality क्या है, पार्टिसिपेशन कंस्ट्रेंट्स क्या हैं, वीक एंटिटी क्या होती है, ये सब हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस करा। बट what happens is, जैसे जैसे आपकी कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज होती है सिस्टम की, ठीक है, आप बहुत बड़ा सिस्टम बनाने की कोशिश कर रहे हो और उसके अंदर बहुत सारे एंटिटीज हैं, बहुत सारे रिलेशंस हैं, बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक है, एट्रीब्यूट्स डिफरेंट टाइप के हैं, मल्टी वैल्यूड हैं, ठीक है, आपके Composite attributes हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स आपका सिस्टम जैसे जैसे होता जाता है, ठीक है, तो it is possible कि आपके जो नॉर्मल बेसिक ईआर की फंक्शनैलिटीज़ हैं वो एक अच्छा रिफाइंड डीबी ना बना पाएँ, ठीक है। इसके लिए ही हमें कुछ और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स का जानना ज़रूरी है ताकि हम उन कंसेप्ट्स को अप्लाई कर पाएँ अपने ER Diagram को या ER Model को बहुत ही रिफाइंड बनाने के लिए।
So this video is sponsored by Crio, world's leading project driven platform to learn the latest technical skills. अगर आप इंटरेस्टेड हैं SDT type profiles के अंदर या फिर क्यूए के बारे में आप सीखना चाहते हैं, so Crio is a platform for you. यहाँ पर आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं and you will learn with practical work experience similar to a real job. Also you will build a diverse set of guided as well as independent work like professional projects to master API testing, DevOps, Selenium with Java and more. इतना ही नहीं, इनका प्रोग्राम जो एक प्लेसमेंट गारंटी के साथ आता है ताकि मेक श्योर कर सकें, डबल श्योर कर सकें कि आपकी प्लेसमेंट लग रही है एक अच्छी कंपनी के अंदर। At the end of their programs आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बना चुके होंगे जिससे कि आपका रिज्यूमे और इफेक्टिव हो जाएगा और आपका गिटहब पोर्टफोलियो और स्ट्रांग हो जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक वीक के फ्री ट्रायल का इनका प्रोग्राम आता है, आप ट्रायल ले सकते हैं और साथ ही साथ अश्योर्ड स्कॉलरशिप भी मिलती है। तो आपको करना क्या है, एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और उस लिंक पर क्लिक करके आप मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट इनके प्रोग्राम पर अवेल कर सकते हैं, प्लेसमेंट ले सकते हैं और प्लेसमेंट लगने के बाद मुझे पार्टी दे सकते हैं। धन्यवाद।
तो इसी में सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर है मेरा Specialization. Specialization इसको डिस्कस करते हैं ये क्या होता है, ठीक है। इसको डिस्कस करने से पहले जब डीबी बना रहे होते हैं हम तो किस तरीके से बना रहे होते हैं वो एक बार सोचते हैं। तो आप ये सोचो, आप बेसिकली एक डेटाबेस बना रहे हो जिसके अंदर कोई एंटिटी है, मान लो पर्सन। आपने सोचा पर्सन की क्या क्या प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, ठीक है। आपने सोचा कि एक पर्सन का नेम है मेरे पास, फिर आपने सोचा उसका एड्रेस होगा, ठीक है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर होगा, और आपने सोचा कि यही पर्सन ना मान लो कहीं पे कोई कस्टमर भी है, ठीक है, कोई कस्टमर एज इन कोई बेसिकली किसी ऑनलाइन वेबसाइट पे, ठीक है, यही पर्सन कोई कस्टमर भी है, ठीक है। सिमिलरली यही पर्सन बेसिकली इसी से मिलता जुलता मेरे पास एक और एंटिटी है एम्प्लॉय, ठीक है। तो आपने क्या सोचा इसी पर्सन पे ही आपने क्या करा, आप यहाँ पर सैलरी एट्रीब्यूट डाल दे रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपने सोचा इसी पर्सन को मैं यूज़ कर लेता हूँ कि यही पर, पर्सन जो है इसी के एट्रीब्यूट्स को यूज़ करके मैं एम्प्लॉय बना देता हूँ, ठीक है। सिमिलरली आपने सोचा ये मान लो कस्टमर भी है कहीं पे, तो मैं इसी पे ही यहाँ पर बेसिकली प्रोफाइल पिक्चर या फिर कस्टमर आईडी ये सब डाल देता हूँ, आपने ऐसा सोचा। पर आप देखो यहाँ पे पर्सन पे ही आपने ना बेफालतू में बहुत सारे रिडंडेंसी इंक्लूड कर दी, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा इसको ऐसा कर दिया कि पर्सन से समझ नहीं आ रहा, पर्सन की सैलरी भी है, इसके प्रोफाइल पिक्चर भी है, कस्टमर आईडी भी है, कॉन्टैक्ट भी है, एड्रेस भी है, नेम भी है। तो आप ये सोच रहे हो कि ना क्यों ना मैं पर्सन को ब्रेक करूं, इस पूरे एंटिटी सेट को मैं ब्रेक करूं और ब्रेक करके दो नई एंटिटीज बना देता हूं, ठीक है, जिसमें कि पहली एंटिटी होगी मेरी कस्टमर, दूसरी एंटिटी मेरी होगी एम्प्लॉय, ठीक है। ये आप कब कर रहे हो, ये सब आप सोच रहे हो जब आप डेटाबेस बना रहे हो, ठीक है, पूरा डेटाबेस डिजाइन कर रहे हो, उस टाइम आप करते करते ये चीज सोच रहे हो। पहले आपने पर्सन बनाया, फिर आप सोच रहे हो कि यार पर्सन को बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हो गए, तो रिडंडेंट एट्रीब्यूट्स लग रहे हैं, तो मैं क्या करता हूँ कि जो कॉमन एट्रीब्यूट्स है ना, कॉमन एट्रीब्यूट्स उनको तो मैं यहीं रहने देता हूँ। जैसे कि मेरा ये कॉमन एट्रीब्यूट्स हैं कि भाई कस्टमर का नेम भी होगा, एड्रेस भी होगा और कॉन्टैक्ट नंबर भी होगा, तो ये मैं इसको यहीं पे रहने देता हूँ। बट मैं क्या करता हूँ, ये कस्टमर आईडी उठाकर पर्सन से रिमूव कर कर ये कस्टमर आईडी मैं यहाँ लगा देता हूँ। सिमिलरली मैं प्रोफाइल पिक्चर भी हटा देता हूँ यहाँ से और सैलरी भी हटा देता हूँ। प्रोफाइल पिक्चर मान लो, पिक्चर मान लो मैं यहाँ डाल देता हूँ और सैलरी मैं यहाँ डाल देता हूँ, ठीक है। अब मैंने ऐसा कुछ सिस्टम बना दिया। अब ये सिस्टम ज़्यादा रिफाइंड नज़र आ रहा है, ठीक है, कि भाई अब हर एंटिटी की एक सिंगल इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी तो है ही, साथ में उसके पर्सनल एट्रीब्यूट्स भी हैं कुछ जो उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से डिफाइन कर रहे हैं। आप पर्सन के अंदर सैलरी डाल के उसको अच्छे से डिफाइन नहीं कर रहे थे, राइट। तो आपने क्या करा, पर्सन को सब डिवाइड किया सब ग्रुप्स में, ठीक है, एंटिटी सेट को डिवाइड कर दिया सब ग्रुप्स में, और उनकी पर्टिकुलर एंटिटीज को उनकी खुद की जो की प्रॉपर्टीज चाहिए होंगी वो प्रॉपर्टीज आपने असाइन कर दी, ठीक है। बट आप ध्यान से देखो, कस्टमर के अंदर भी मेरे को कॉन्टैक्ट, एड्रेस और नेम चाहिए था, ठीक है। एम्प्लॉय के अंदर भी मुझे सैलरी के साथ साथ कॉन्टैक्ट, एड्रेस, नेम भी चाहिए था। और ऐसा भी हो सकता है कि एम्प्लॉय के अंदर और कुछ और जगह जैसे role, job role, job role क्या है, इस तरीके की चीज़ें हों, ठीक है। तो आपने ऐसा कोई सिस्टम बना दिया, बट अब आप ध्यान से देखो कि आपने सिस्टम तो बना दिया, अब ऐसा लग रहा है ये सारे एंटिटीज ना अलग अलग हो गई हैं, बट मुझे क्या था, मुझे नेम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट भी चाहिए था, ठीक है। तो मैं यहाँ फर्स्ट पहला काम मैं क्या कर सकता हूँ कि कस्टमर के अंदर भी नेम डाल दूँ, एम्प्लॉय के अंदर भी नेम डाल दूँ। बट इससे ध्यान से देखो, इससे ना रिडंडेंसी आ रही है, ठीक है, नेम को मुझे बार बार स्टोर करना पड़ेगा। तो इससे बेटर मैं क्या करता हूँ ना, ER Model जो है आपका एक तरीका प्रोवाइड करता है आपको, उसको मैं बोलता हूँ Specialization. Specialization क्या है? सेम चीज कि आपने एंटिटी सेट को ब्रेक कर दिया कुछ स्पेशलाइज्ड कैटेगरीज में, स्पेशलाइज्ड एंटिटी में, बेस्ड ऑन उनके एट्रीब्यूट्स, ठीक है। अब Extended ER Feature में Specialization ने मुझे क्या प्रोवाइड किया, एक मेथड प्रोवाइड कर दिया कि इनके बीच में एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर दिया कि भाई कस्टमर जो है ना, customer is a person, similarly employee is a person, ठीक है। तो ER Model ने मुझे एक तरीका प्रोवाइड करा कि किस तरीके से मैं बेसिकली सुपर क्लास या सुपर एंटिटी और सब क्लास या फिर सब एंटिटी के बीच में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर देता हूँ। अब मैंने दो टर्म्स बोली, सुपर क्लास, सब क्लास, ठीक है। तो सिमिलर टर्मिनोलॉजीज यूज होती है आपकी इनहेरिटेंस में, ठीक है। आप इनहेरिटेंस पढ़ते हैं ना मूव्स के अंदर, उसमें क्या होता है कि मेरी एक पेरेंट क्लास होती है, ठीक है, और उसको इनहेरिट करके मेरी चाइल्ड क्लास बनती है, ठीक है। तो सिम, सिमिलर काम यहाँ पे हो रहा है, पेरेंट मेरा पर्सन है, ठीक है, उसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, ये एट्रीब्यूट जो है वो इनहेरिट किए जाएंगे आपके चाइल्ड एंटिटीज के द्वारा, ठीक है। तो ये चाइल्ड एंटिटी जो कस्टमर और एम्प्लॉय है, ये आपके एड्रेस और नेम ये भी इनहेरिट करेंगे, ठीक है। तो ये नोटेशन आपकी ER Model ने मुझे प्रोवाइड करी है, इनको मैं बोलता हूँ Extended ER फंक्शनैलिटीज। ये जो बेसिक ER Diagram जब भी इवॉल्व हुआ होगा तब ये नहीं थी, बट जैसे जैसे नीड महसूस हुई तो हमने ये चीज़ एस्टेब्लिश कर दी, क्योंकि आजकल जो सिस्टम्स हैं वो बहुत ज़्यादा इनहेरिटेंस का यूज़ करते हैं, राइट। हम उसके अंदर भी इनहेरिटेंस कितनी ज़्यादा यूज़ होती है, तो सिंपल यहाँ पर भी इनहेरिटेंस का एक कंसेप्ट यूज़ होता है। बहुत ही बढ़िया। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात एक और है कि अब मान लो आपके सिस्टम के अंदर और बहुत सारे एंटिटीज हैं, जैसे कि एचआर, एचआर डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़, ऐसी डेवलपर्स हैं बहुत सारे, ठीक है, ऐसे ही आपके हाउस कीपिंग के एम्प्लॉयज़ हैं। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर भी आप Specialization अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपने Specialization अप्लाई करी, इज अ रिलेशन बनाया। Specialization में एक इज अ रिलेशन होता है, ठीक है, कि भाई कस्टमर इज अ पर्सन, ठीक है, सेम चीज। तो जो एचआर मैनेजर्स होंगे वो भी एम्प्लॉयज हैं, डेवलपर्स भी एम्प्लॉयज हैं, तो ऐसे मैंने बना दिया यहाँ पे एचआर एंटिटी है मेरी, HR manager is a employee, ऐसी डेवलपर्स सॉफ्टवेयर डेवलपर लगा लो, इज अ एम्प्लॉय। सिमिलरली आपके हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो भी एम्प्लॉयज़ ही हैं, ठीक है। ऐसे रिलेशन एस्टेब्लिश हो गया, बहुत ही बढ़िया। अब जो एम्प्लॉय के एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक है, तो ये एट्रीब्यूट्स तो इनहेरिट होंगे ही होंगे एचआर मैनेजर में और डेवलपर्स में और हाउसकीपिंग डिपार्टमेंट में, बट साथ ही साथ इनके खुद के भी एट्रीब्यूट्स होंगे। हो सकता है एचआर के अंदर एक एट्रीब्यूट हो मेरा कि वर्किंग आवर्स, डेवलपर्स के अंदर एट्रीब्यूट हो मेरा टेक स्टैक, क्या क्या टेक स्टैक में काम करते हैं वो। हाउसकीपिंग में हो सकता है मेरा हो कि बिल्डिंग नंबर, किस बिल्डिंग या ब्लॉक के अंदर वो काम करते हैं। तो ये आपने क्या किया, पूरे सिस्टम के अंदर Specialization अप्लाई करते गए और आपने देखो किस तरीके से आपके ER Model को सिंप्लीफाई कर दिया, ठीक है। अब आप देख पा रहे हो कि आ, कितना सिंपल दिख रहा है मुझे। अगर मैं पर्सन के अंदर ही बहुत सारे एट्रीब्यूट्स डाल देता तो बहुत ज़्यादा रिडंडेंसी इंक्लूड कर देता और डायग्राम जब बहुत ज़्यादा मैं बोल सकता हूँ बेकार दिखता और रिडंडेंट दिखता। अब बहुत ही ज़्यादा सिंप्लीफाइड दिख रहा है, ठीक है। तो इसे मैं कहता हूँ Specialization. अब आप ध्यान से देखो, सबसे पहले हमने पर्सन के बारे में बात की थी, उसके बाद हम कस्टमर पे आए, फिर एम्प्लॉय पे आए। इस तरीके से हमने पूरा आ, जो मैं बोल सकता हूँ डिपार्टमेंट बना दिया, पूरा मेरा सिस्टम बना दिया, डीबी सिस्टम बना दिया मैंने, राइट। तो अब देखो हमारे यहाँ टॉप डाउन अप्रोच रही है। सबसे पहले हम पर्सन पे थे, ठीक है, हमने इसके एट्रीब्यूट्स को डिवाइड करते गए, एंटिटी सेट को मैं पर्सन एंटिटी सेट को मैं डिवाइड करता गया, करते करते मैं अब इस पोजीशन पे पहुंच चुका हूँ, ठीक है। तो ये एक टॉप डाउन अप्रोच है। तो specialization is a top down approach, ठीक है। ये थिंकिंग टॉप डाउन मतलब थिंकिंग मैं किस वे में लेके जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं एक हायर लेवल पे सोच रहा था पर्सन एक एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे, फिर मैं उसको ब्रेक करता चला गया, ब्रेक करता चला गया, ब्रेक करते करते नाउ मेरा सिस्टम कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। सीधा नोट्स पे चलते हैं, देखते हैं क्या कुछ लिखा है हमने Specialization के बारे में। Specialization is a splitting up the entity set into further sub entities basis of their functionality, speciality and features. Similar काम हमने क्या किया, पर्सन को ब्रेक कर दिया उनकी फंक्शनैलिटी या एट्रीब्यूट्स के बेस बेस पे, ठीक है। इन्हीं पर्सन्स के अंदर कुछ कस्टमर्स होंगे, कुछ एम्प्लॉयज होंगे, एम्प्लॉयज के अंदर भी कुछ एचआर एम्प्लॉयज होंगे, कुछ डेवलपर्स होंगे, कुछ हाउसकीपिंग होंगे। इस तरीके से हमने डिवाइड करते चले गए। सिमिलर चीज, ये टॉप डाउन अप्रोच है, थिंकिंग प्रोसेस इसमें टॉप टू बॉटम गई है, टॉप डाउन गई है, ठीक है। सेम एग्जांपल यहाँ पर लिखा है। तो अगर मैं इनहेरिटेंस जो कि उसमें यूज होता है उससे मैं इसको उससे एनालॉजी बिठाऊं तो उसमें क्या होगा कि पर्सन एक सुपर क्लास होगा और बाकी जो स्पेशलाइज्ड एंटिटीज हैं वो सब क्लासेस होंगी। बहुत ही बढ़िया। सिमिलरली यहाँ पर एक इज अ रिलेशन एस्टेब्लिश हुआ है between super class and sub class, ठीक है।
वो हमने डिस्कस कर लिया। इसको डिपिक्ट कैसे करते हैं ER Model के अंदर, इस रिलेशन को इज अ रिलेशन बोलते हैं। This is a is a relation, ठीक है। Customer is a person, developer is a employee, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब Specialization की नीड क्या है वो भी हमने डिस्कस की थी कि कुछ ऐसे एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं जो कि कुछ पर्टिकुलर एंटिटीज पे अप्लाई ना हो, ठीक है। वही बात हमने यहाँ बोली थी कि पर्सन के अंदर क्या सैलरी वाला एट्रीब्यूट जो है उसको अप्लाई करने का कोई फायदा है। अब मान लो जो पर्सन मेरे एंटिटी थी, पर्सन के अंदर मेरे पास कस्टमर्स भी थे पहले, जब मैंने पर्सन को डिवाइड नहीं किया था फर्दर, तो उससे पहले मेरे पास पर्सन के अंदर कस्टमर भी थे, मेरे पास एम्प्लॉयज भी थे, मेरे पास एचआर मैनेजर भी थे, डेवलपर्स भी थे, राइट। पर्सन के अंदर सब कुछ था। बट आप ध्यान से देखो, क्या कस्टमर एंटिटी के पास एट्रीब्यूट सैलरी कुछ काम का है? क्या कस्टमर एंटिटी के पास सैलरी एट्रीब्यूट होना चाहिए? तो अब देखो मैं ओवरलैपिंग एट्रीब्यूट दे रहा था, मैं बे, बेफालतू में कस्टमर को भी एक सैलरी एट्रीब्यूट दे रहा था पहले, अगर मैं इसको स्पेशलाइज नहीं करता तो, दो एंटिटीज, दो डिफरेंट एंटिटी सेट्स में ब्रेक नहीं करता तो मैं, अगर ये दोनों एंटिटी सेट अभी भी पर्सन ही होती, ठीक है, और मैं सैलरी भी एक एट्रीब्यूट यहाँ बनाया था, रोल भी एक एट्रीब्यूट यहाँ बना देता, कस्टमर आईडी, प्रोफाइल भी, तो अब देखो कि कुछ सारे एट्रीब्यूट्स मैं सारे एंटिटी सेट को प्रोवाइड कर देता, जो कि एक रिडंडेंसी इंक्लूड कर रहा था मेरे सिस्टम में। तो यही यहाँ पे लिखा है, certain attributes may only be applicable to few entities of a parent entity set, ठीक है। अब इससे क्या होता है, इससे जो डीबी डिजाइनर होता है वो डिस्टिंक्टिव फीचर्स बता सकता है आपके सब एंटिटीज के। डिस्टिंक्टिव फीचर कैसे, कि भाई एम्प्लॉयज के फीचर अलग हैं, कस्टमर के फीचर अलग हैं, है तो दोनों पर्सन ही, बट इनके फीचर्स अलग अलग हैं, दो अलग अलग इंडिपेंडेंट एंटिटीज हैं। बहुत ही बढ़िया। इससे क्या होता है, मेरा जो डीबी का ब्लूप्रिंट है वो रिफाइन होता है, ठीक है, अच्छा दिखता है और चीजें बहुत सिंपल बन जाती हैं, ठीक है। कुछ और Generalisation के एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है। मान लो एक एंटिटी सेट है मेरे पास इंजीनियर, ठीक है। अब मैं इसके अंदर भी इनहेरिटेंस अप्लाई करूं और मैं बोल देता हूं कि मेरे पास कुछ सिविल इंजीनियर भी हैं, मेरे पास कुछ सीएस इंजीनियर्स भी हैं, मेरे पास कुछ केमिकल इंजीनियर्स भी हैं। अब इसमें भी हमने इंजीनियर एंटिटी सेट पे Specialization अप्लाई की और डिपेंडिंग अपॉन एट्रीब्यूट्स और एट्रीब्यूट्स हमने ऐड कर दिए। ठीक, सिविल के अपने अलग एट्रीब्यूट्स होंगे, सीएस के अपने अलग एट्रीब्यूट्स होंगे और केमिकल के अपने अलग एट्रीब्यूट्स होंगे। उन सबको मिलाकर भी कुछ कॉमन एट्रीब्यूट्स यहाँ पे होंगे मेरे पास, राइट। बहुत ही बढ़िया, ये एक एग्जाम्पल हो गया। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। एक सिंपल सा एक और एग्जाम्पल है व्हीकल। मान लो मेरा डीबी व्हीकल को स्टोर करता है, तो हमने इस पर फिर से Specialization अप्लाई अप्लाई की, ठीक है। टॉप टू डाउन गया मैं और मैंने Specialization अप्लाई करके क्या बोला कि भाई कार जो है वो भी एक व्हीकल है, एसयूवी भी है वो भी एक व्हीकल है, बस है वो भी एक व्हीकल है, ठीक है। कार की कुछ अपनी डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टीज होंगी, एसयूवी की अपनी कुछ डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टी होगी, ऐसी बस की अपनी डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टीज होंगी, और इन सबकी मिला के कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज भी होंगी जो उसकी पेरेंट व्हीकल को दी हुई है हमने, ठीक है। बहुत बढ़िया। तो ये आपके कुछ एग्जाम्पल्स हो गए Specialization के कि किस तरीके से Specialization हम अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको सोचना किस तरीके से है, आपको पहले टॉप टू डाउन सोचना है, ठीक है। आपको देखना है कि क्या कुछ रिडंडेंट एट्रीब्यूट्स तो मैं ऐड नहीं कर रहा किसी पर्टिकुलर एंटिटी पे, अगर लाइक मैं ऐड कर रहा हूँ तो मैं क्या उसको स्पेशलाइज कर सकता हूँ, उनको एक सेपरेट एंटिटी बना सकता हूँ मैं, ठीक है। इस तरीके से आपको सोचना है, वैसे अपना मॉडल डिजाइन करना है। सेकंड पार्ट है मेरा जो कि बहुत ही सिमिलर है आपका Specialization के, वो है Generalisation. What is generalisation? अब Generalisation के बारे में बात करें हम तो Generalisation बस एक रिवर्स है Specialization का। Specialization में हम टॉप टू बॉटम जा रहे थे, Generalisation के अंदर हम बॉटम टू टॉप जाते हैं, यानी बॉटम अप अप्रोच होती है हमारे यहाँ पे, ठीक है। देखो दोनों चीज ना कंसेप्चुअली बोलूं मैं या फिर लॉजिकली बोलूं तो सिमिलर है, बट यहाँ पे सोचने का तरीका है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पर हम जब डिजाइन कर रहे हैं व्हीकल को, ठीक है, डीबी के अंदर सोच रहे हैं व्हीकल है, तो सबसे पहले मैंने सबसे पहले मैं अगर मैं डीबी डिजाइनर हूँ, मैंने व्हीकल एंटिटी बना दी, सोच ली, और उसके एट्रीब्यूट मैं डिसाइड करने लग रहा हूँ, राइट, उसके एट्रीब्यूट्स मैं सोच रहा हूँ, ठीक है। और मुझे एनकाउंटर होता है कि यार कुछ ऐसे व्हीकल्स हैं जो मैं डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टी दिखा रहे हैं, तो मैं ऐसा करता हूँ उसको मैं स्पेशलाइज कर देता हूँ कार में या एसयूवी में या बस में, ठीक है, ऐसा मैं कर सकता हूँ। तो ये मैंने देखा टॉप टू डाउन था, Specialization थी। अब इसका रिवर्स अगर मान लो मैं ही डीबी डिजाइनर हूँ और मैंने व्हीकल मेरे दिमाग में ना स्ट्राइक करके मैंने सबसे पहले क्या सोचा कि एक मेरी एंटिटी बनेगी सिस्टम के अंदर कार। अब कार एंटिटी मेरी बन गई, मैंने कार के कुछ प्रॉपर्टीज ढूंढ ली, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने सोचा एक और एंटिटी बन रही है मेरी एसयूवी, एसयूवी बना दी, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज ढूंढ ली, ऐसी बस बना दी, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज ढूंढ ली, ठीक है। अभी ध्यान दो व्हीकल अभी तक एग्जिस्ट नहीं करता, मैंने बस अभी डीबी में सोचते हुए यही सोचा है कि ये तीन एंटिटीज मेरे पास हैं। अब मैं देख रहा हूँ कि यार ऐसा हो रहा है कि बस के अंदर जो दो प्रॉपर्टीज है ना, वो सेम दो प्रॉपर्टीज मेरी एसयूवी के अंदर भी हैं और सेम दो प्रॉपर्टीज मेरी कार के अंदर भी हैं, ठीक है। वो कुछ भी हो सकती है, मान लो आ, कार, एसयूवी और बस तीनों में माइलेज एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, या फिर कार, बस और उसमें तीनों में व्हीकल टाइप है, व्हीकल टाइप एज इन कि इंजन कौन सी एमिशन करता है, बी एस सिक्स कॉन्फर्म है कि नहीं, बी एस सिक्स इंजन है कि नहीं, ठीक है। इस तरीके की दो प्रॉपर्टीज मान लो मैंने सोच ली और दो प्रॉपर्टीज यहाँ कॉमन है। अब मैं डिजाइन करते हुए सोच रहा हूँ कि क्यों ना मैं इसको जनरलाइज कर दूं, जनरलाइज करके एक सुपर क्लास बना देता हूँ, एक सुपर एंटिटी बना देता हूँ, ठीक है। और इनकी ये दो जो कॉमन मेरे एट्रीब्यूट्स हैं इनको यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और डिलीट करके मैं व्हीकल के अंदर मैं इन कॉमन एट्रीब्यूट्स को ऐड कर देता हूँ, ठीक है। अब आप बोलोगे ये तो एकदम सिंपल Specialization जैसा ही है, ठीक है, आप तो बस उल्टा बोल रहे हो। यही बात है, ये उल्टा ही है, एक रिवर्स स्टेप ही है। बस सोचने का ढंग है कि जब आप डीबी डिजाइन कर रहे हो तो आपने कार के बारे में या एसयूवी और बस के बारे में पहले सोचा, यानी कि बॉटम लेवल के बारे में पहले सोचा, या फिर आपने टॉप के बारे में पहले सोच लिया। अगर आप टॉप के बारे में आपने पहले सोच लिया तो टॉप से आप बॉटम पे आओगे, यानी स्पेशलाइज करते आओगे चीज़ों को। अगर आपने बॉटम के बारे में सोच लिया तो बॉटम टू टॉप जाओगे, यानी कि आप जनरलाइज करते जाओगे चीज़ों को। तो कंसेप्चुअली अगर मैं बोलूँ कि ER Diagram मेकिंग के टर्म में, ER Model के टर्म में Specialization और Generalization में कोई डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। मॉडल के अंदर दोनों चीज सेम ही दिखती है, इनकी नोटेशन है, आप जो डायग्राम में बनाते हो वो इज अ रिलेशन की तरह दिखती है, Generalization भी इज अ रिलेशन है, ठीक है, आपका Specialization भी इज अ रिलेशन है। बट यहाँ पे फर्क किस चीज का है? फर्क आपका है सोचने का, आप सोच कैसे रहे हो, आप बॉटम टू अप सोच रहे हो या टॉप टू डाउन सोच रहे हो, राइट। बहुत ही बढ़िया। एक बार दोबारा से समझ लेते हैं जो हमारा क्लासिक एग्जाम्पल था। मान लो आप ये ना सोच के आप ये सोचते हैं इसके अंदर कि आपने कस्टमर एंटिटी पहले सोची होती, फिर एम्प्लॉय एंटिटी सोची होती, ठीक है। एम्प्लॉय कस्टमर दोनों के अंदर आपने एड्रेस और नेम डाल दिया होता, सिमिलरली यहाँ पे भी आपने एड्रेस और नेम डाल दिया होता। फिर आप सोच रहे हो कि यार ये तो ना मुझे ऐसा लग रहा है कि ये दो एंटिटी जो हैं, इनके जो दो एट्रीब्यूट्स हैं ये मेरे रिडंडेंट है, रिपीटेशन आ रहा है, तो मैं क्यों ना इनको जनरलाइज कर दूं, बॉटम अप सोच रहा हूं मैं, जनरलाइज करके एक पर्सन एंटिटी बना देता हूं और ये दोनों यहाँ से रिमूव करके और यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। तो देखो सेम अल्टीमेटली अगर मैं बॉटम अप सोच रहा हूँ या जनरलाइज कर रहा हूँ या टॉप डाउन सोच रहा हूँ, स्पेशलाइज कर रहा हूँ, दोनों में ही जो मेरा डायग्राम है, जो ER Model है, ER Diagram है, वो एक जैसा ही बनेगा। तो in short conceptually logically ER Model के अंदर Generalisation और Specialization सेम ही चीज है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। एक बार जल्दी से नोट्स पे नजर डाल लेते हैं। रिवर्स Specialization का हमने देख लिया यहाँ पर। डीबी डिजाइनर बॉटम अप सोच रहा है, ठीक है, बॉटम अप सोच रहा है, इज अ रिलेशन यहाँ भी है। बॉटम अप सोचते हुए DB designer may encounter certain properties of two entities overlapping, ठीक है, वही हमने बात की यहाँ पे, व्हीकल के अंदर, कार के अंदर दो ओवरलैपिंग थी, ऐसी बस के अंदर और एसयूवी के अंदर। Designer may consider to make a new generalized entity, that generalized entity set will be super class, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, सिंपल। अब Specialization की तरह ही Generalization क्यों जरूरी है? कॉमन एट्रीब्यूट्स की रिपीटेशन को रोकना चाहते हैं हम, डेटा को रिफाइन करना चाहते हैं, डीबी, डीबी को बहुत रिफाइन करना चाहते हैं ताकि उसका ब्लूप्रिंट जो है एक रिफाइंड और अच्छा ब्लूप्रिंट हो, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब एक इंपॉर्टेंट चीज आती है कि जब भी Generalization और Specialization लगाई जाती है ना, तो उसके अंदर Attribute Inheritance भी होती है, ठीक है, नहीं तो फायदा क्या हुआ इस चीज का? अगर आपने इनके, जैसे कि मैंने बात की थी, इन एड्रेस और नेम को उठाकर आपने एक जनरलाइज करके आपने पर्सन के अंदर डाल दिया, तो अगर कस्टमर और एम्प्लॉय इन दो एट्रीब्यूट्स को इनहेरिट ही नहीं करेंगे तो इस चीज़ का क्या फ़ायदा, इस चीज़ को करने का ही क्या फ़ायदा, जनरलाइज या स्पेशलाइज करने का ही क्या फ़ायदा। तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि both generalization and specialization has attribute inheritance, यानी कि पेरेंट के जो भी एट्रीब्यूट्स होंगे वो चाइल्ड जो एंटिटीज हैं वो इनहेरिट करेंगी ही करेंगी, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। Customer and employee inherit the attribute of person, ठीक है, एग्जांपल से हमने देख लिया। अब दूसरा आता है आपका Participation Inheritance. Participation Inheritance का मतलब है कि अगर आपका जो पेरेंट एंटिटी है, पेरेंट एंटिटी अगर किसी रिलेशन में इन्वॉल्व है, किसी रिलेशनशिप में वो इन्वॉल्व है, ठीक है, तो सेम ही रिलेशनशिप में आपकी चाइल्ड एंटिटीज जो है वो भी इन्वॉल्व ही हो जाएंगे ऑटोमेटिकली, ठीक है। यानी कि मान लो सपोज पर्सन है, ये एक रिलेशन है, हैज व्हीकल, ये एक रिलेशन बना दिया मैंने हैज। तो हैज जो है वो पर्सन पे अप्लाई किया हुआ है, बट ये ऑटोमेटिकली इसके जो चाइल्ड एंटिटीज है उन पर भी अप्लाई हो जाएगा, यानी कि कस्टमर पे भी अप्लाई हो जाएगा, एम्प्लॉय पे भी अप्लाई हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। चलिए अब एक और इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट हम डिस्कस करते हैं जिसका नाम है एग्रीगेशन, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। आपका जो normal ER basic ER model जो हमने लेक्चर थ्री में पढ़ा था उसमें एक प्रॉब्लम है, वो एक प्रॉब्लम क्या है उसे समझते हैं पहले। या पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा, यानी लेक्चर थ्री में हमने पढ़ा था टर्नरी रिलेशनशिप के बारे में, जिसके अंदर एक रिलेशनशिप में तीन डिफरेंट एंटिटीज इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। उसी का ही एग्जाम्पल उठा लिया है फिर से, ठीक है। आपके एम्प्लॉय है जो वर्क करता है ब्रांच में, ठीक है, जॉब जो है वो उस ब्रांच में है और एम्प्लॉय जो है वो ब्रांच में वर्क करता है। तो अब मान लो मैं एक मैनेजर चाहता हूँ, ठीक है, एक मैनेजर चाहता हूँ मैं, जिसका फंक्शन क्या होगा, वो मैनेज करेगा किसको, एम्प्लॉय, ब्रांच और जॉब, इनके कॉम्बिनेशन को, ठीक है। इन शॉर्ट मैं चाहता हूँ कि एक मैनेजर चाहता हूँ जो कि उस पर्टिकुलर ब्रांच में उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय के द्वारा कोई टास्क असाइन किया जाता है, ठीक है, तो उस टास्क को मैनेज करने के लिए मुझे एक मैनेजर चाहिए, ठीक है। ऐसे मैं मैनेजर एक रिलेशन बनाना चाहता हूँ, ठीक है, कि भाई एक मैनेजर एंटिटी है वो मैनेज करेगी इन तीनों के कॉम्बिनेशन को। इन तीनों के कॉम्बिनेशन का क्या मतलब है कि आपका एक एम्प्लॉय होगा, ठीक है, जो किसी ब्रांच में काम कर रहा होगा, उसका एक जॉब रोल होगा, ठीक है, उनको ही मैं बेसिकली मैनेज करना चाहता हूँ। तो मैं इन तीन बेसिकली एंटिटीज को एग्रीगेट करना चाहता हूँ। एग्रीगेट करने के बाद जब ये तीनों एंटिटी एग्रीगेट हो जाएगी, यानी कि एक एक कोई एक एम्प्लॉय जो कि पर्टिकुलर जॉब करता है, मान लो एक एम्प्लॉय है राहुल, वो यहाँ पर हाउसकीपिंग का काम करता है, वो एक एक्स ब्रांच में काम करता है, द्वारका दिल्ली ब्रांच में काम करता है, ठीक है। तो ऐसे ही डेटा पॉइंट को मैं बोलना चाहता हूँ कि उसको ही एक मैनेजर मैनेज करता है, तो इसको मैं कैसे शो करूंगा, ठीक है, उसको मैं किस तरीके से शो करूंगा। सबसे इजी और आसान तरीका मेरे पास क्या है, मैं कर सकता हूँ एक और रिलेशन बना देता हूँ मैनेजर्स का, ठीक है, जिसमें एंटिटी मैनेजर होगी, और मैं इन तीनों को जोड़ देता हूँ, यानी कि ये एक क्वार्टरनरी रिलेशन बना दिया मैंने। टर्नरी तक हमने पढ़ा था, अब एक और पढ़ रहे हैं, क्वार्टरनरी रिलेशन बना दिया, ये इससे भी रिलेटेड है, ठीक है, और ये इस जॉब से भी रिलेटेड है।
तो अब ध्यान से देखो, मेरी रिक्वायरमेंट क्या थी? मेरी रिक्वायरमेंट थी कि मैं ऐसे एम्प्लॉय जो कि एक पर्टिकुलर ब्रांच में काम करता है, उसकी पर्टिकुलर जॉब प्रोफाइल है, मैं उन्हीं को ही मैनेज करना चाहता हूँ, ठीक है। राहुल जो कि हाउसकीपिंग का काम करता है, वो द्वारका ब्रांच में काम करता है, मैं उसी को मैनेज करना चाहता हूँ, ठीक है। डीबी के अंदर मैं इसी तरीके का अरेंजमेंट चाहता हूँ, बट आप ध्यान से देखो यहाँ पे एक रिडंडेंसी मैंने इंक्लूड कर दी है इस डायग्राम के थ्रू। वो रिडंडेंसी क्या है कि इंस्टीड ऑफ मैं क्या बोल रहा हूँ कि इन तीनों के कॉम्बिनेशन को मुझे मैनेज करना है, मैं बोल रहा हूँ कि जो मैनेजर है ना वो उस पर्टिकुलर ब्रांच को भी मैनेज करता है, वो मैनेजर जो है वो जॉब प्रोफाइल को यानी जॉब को भी मैनेज करता है, जॉब आईडी को, वो मैनेजर जो है वो एक एम्प्लॉय को भी मैनेज कर सकता है। तो मैं बेफालतू में कुछ फालतू या फिर रिडंडेंट इंफॉर्मेशन इंक्लूड कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे सिस्टम की क्या रिक्वायरमेंट थी? सिस्टम की रिक्वायरमेंट थी कि एम्प्लॉय, जॉब और ब्रांच तीनों के कॉम्बिनेशन को मैं मैनेज करना चाहता हूँ, रादर देन कि मैं जो एक एम्प्लॉय है उसी को मैनेज करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ कि एक एम्प्लॉय है उसको डायरेक्टली कोई मैनेजर मैनेज करता है, बट ऐसा नहीं है। इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एम्प्लॉय को डायरेक्टली मैनेज नहीं करता कोई, एम्प्लॉय जॉब और पर्टिकुलर ब्रांच के अंदर उस तरीके का मुझे लिंकेज चाहिए मेरे डीबी के अंदर। तो इस चीज़ को मैं कैसे दिखाऊंगा? इस चीज़ को दिखाने के लिए रादर देन कि मैं हर एक के साथ में एक एक लिंकेज जोड़ूं और क्वाटरनरी रिलेशन बनाऊं जो कि एक रिडंडेंट इंफॉर्मेशन ड्रॉ कर रहा है, मैं क्या करता हूं कि एग्रीगेट कर देता हूं, यानी कि एक टाइप ऑफ Abstraction लगा देता हूं कि एम्प्लॉय वर्क्स ऑन ब्रांच, ये जो एक रिलेशनशिप है इसको मैं एक एंटिटी मान लूं अगर, ठीक है, एंटिटी मान के मैं ये बोलूं कि ये जो पर्टिकुलर एंटिटी है, ठीक है, वर्क्स ऑन एंटिटी का नाम बोल देता हूं, इस एंटिटी को जो है मैनेज करता है मैनेजर। इस तरीके से अगर मैं एक ER Diagram बनाऊं तो ये ज़्यादा विजुअली बोल सकता हूं मैं कंसेप्चुअली अच्छा दिख रहा है कि भाई इन तीनों के कॉम्बिनेशन को कोई मैनेजर मैनेज करता है, इनको इंडिविजुअली कोई मैनेज नहीं करता, ठीक है। तो दोबारा से अगर मैं री रीड्रॉ करूं, इसको रिस्ट्रक्चर करूं और एक अच्छा डायग्राम बनाऊं तो इस तरीके से दिखेगा। एग्रीगेशन अप्लाई करने के बाद मुझे इस तरीके से चीज़ दिख रही है। तो मैं बोल सकता हूं कि जो मैनेजर है, ठीक है, अब मैनेजर का डीबी किस तरीके से रिलेट कर रहा है, यानी मैनेजर का डेटा सारा किस तरीके से रिलेट कर रहा है इस तीनों के कॉम्बिनेशन से। अब वो इन तीनों के कॉम्बिनेशन को एक एंटिटी की तरह देख रहा है कि ये तीनों कॉम्बिनेशन एक एंटिटी है, यानी कि कोई मैनेजर जो है वो इन तीनों के कॉम्बिनेशन को बेसिकली मैनेज करेगा, रादर देन कि किसी एक पर्टिकुलर ब्रांच को मैनेज करेगा या जॉब को मैनेज करेगा या एम्प्लॉय को मैनेज करेगा। तो रिडंडेंट इंफॉर्मेशन सारे रिमूव कर दी और उठा के इसको मैंने एक, एक Abstraction अप्लाई करके मैंने एक एंटिटी बना दिया। वो एंटिटी बनाने के बाद उस एंटिटी को मैं बेसिकली मैनेज करवा रहा हूँ मैनेजर के द्वारा। तो इस तरीके से मैंने रिलेशन एस्टेब्लिश किया। एग्रीगेशन अप्लाई करके मैंने एक Abstraction, एक काइंड ऑफ Abstraction लगा दी। Abstraction लगाने के बाद अब मैंने कॉम्प्लेक्सिटी अंदर की हाइड कर ली है, ठीक है, कि अंदर जॉब है, वर्क्स ऑन है, ब्रांच है, ये सब हाइड कर लिया। ये एक एंटिटी है, इस एंटिटी को मैं जनरली हम रिलेशन के नाम से एंटिटी को बोल देते हैं कि ये वर्क्स ऑन एंटिटी है, ठीक है, ये वर्क्स ऑन एंटिटी है, इसको भी मैनेज करता है कोई मैनेजर। तो इस तरीके से मैंने Abstraction अप्लाई करके, Abstraction अप्लाई करके रिलेशन को मैं एक हायर लेवल एंटिटी बना दिया। मैंने एक जो रिलेशन था मेरा ये, इसको मैंने हायर लेवल एंटिटी बना दिया, Abstraction अप्लाई किया है, हायर लेवल एंटिटी को अब मैं मैनेज करवा रहा हूँ। तो ये आपका शॉर्ट में एग्रीगेशन कहलाता है, ठीक है। नोट्स पे चलते हैं। एग्रीगेशन का काम क्या है कि अगर मैं बोलूँ आपके ER Model में या फिर आपके डेटाबेस के अंदर मैं चाहता हूँ how to show relationship among relationship, कि रिलेशनशिप अमंग रिलेशनशिप कैसे दिखाऊंगा मैं, तो एग्रीगेशन इज द आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, रिलेशनशिप के बीच में रिलेशनशिप दिखा रहा था, ठीक है। ये चीज हमने यहाँ पे लिखी है कि एग्रीगेशन के द्वारा मैं रिलेशनशिप अमंग रिलेशनशिप दिखा सकता हूँ। यहाँ पे मैं Abstraction अप्लाई करता हूँ जिसमें कि रिलेशनशिप को मैं ट्रीट करता हूँ हायर लेवल एंटिटी की तरह, ठीक है। Abstraction Abstraction क्या करती है, हमने हमें पता है Abstraction सिस्टम के अंदर आपके अंडरलाइंग कॉम्प्लेक्सिटी को हाइड कर लेती है, सिस्टम एक ब्लैक बॉक्स की तरह दिखने लगता है मुझे, ठीक है। तो हम इसको एब्स्ट्रैक्ट एंटिटी भी बोल सकते हैं। Avoid redundancy by aggregating relationship as an entity set, ठीक है। जैसे कि हमने बात की यहाँ पर कि हम यहाँ पर रिडंडेंसी रिमूव कर रहे हैं रादर देन कि मैं एक क्वाटरनरी रिलेशन बना दूं इस तरीके से और मैं यहाँ बोल दूं कि एक मैनेजर जो है वो एम्प्लॉय को डायरेक्टली मैनेज करता है, बल्कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या थी कि मैनेजर जो है वो एम्प्लॉय, जॉब और ब्रांच के कॉम्बिनेशन को मैनेज करेगा रादर देन किसी एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय को, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया, हमने यहाँ पे एग्रीगेशन पढ़ लिया। एक और एग्जांपल देख लेते हैं एग्रीगेशन का, ठीक है। अब दूसरा एग्जांपल एक एग्रीगेशन का क्या हो सकता है, मान लो मेरे पास एक रिलेशन है, स्टूडेंट जो है वो सेमेस्टर के लिए अप्लाई करते हैं, ठीक है, बट बेसिकली सेमेस्टर के अंदर एनरोल्ड हैं या अटेंड कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ जो जो स्टूडेंट जो है सेमेस्टर के अंदर अटेंड सेमेस्टर के अंदर हैं, तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ मैं चाहता हूँ कि उनके पास सब्जेक्ट हो, ठीक है। तो एक हैज रिलेशनशिप चाहता हूँ मैं स्टूडेंट और सेमेस्टर के एक एग्रीगेटेड यूनिट पे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, स्टूडेंट अटेंड सेमेस्टर को एग्रीगेट किया, एग्रीगेट करने के बाद उसमें एक हैज रिलेशन लगा दिया सब्जेक्ट का कि भाई स्टूडेंट और सब्जेक्ट जो कि एग्रीगेटेड यूनिट एक हायर लेवल यूनिट मैंने बता बना दी है, ठीक है, उनके पास सब्जेक्ट्स होते हैं। तो मैंने ये नहीं बोला कि डायरेक्टली स्टूडेंट के पास सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, कुछ हो सकता है स्टूडेंट अभी एनरोल्ड ना हो तो उनके पास सब्जेक्ट ना हो। ऐसे मैंने डायरेक्टली ये भी नहीं चाहता मैं कि सेमेस्टर के अंदर कौन सेमेस्टर में क्या सब्जेक्ट है, ये भी नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ जो जो स्टूडेंट ने अटेंड करे हैं सब्जेक्ट सेमेस्टर्स, ठीक है, उसके अंदर जो सब्जेक्ट्स यूज होंगे मैं उसके अंदर एक एग्रीगेशन चाहता हूँ या उसके अंदर एक रिलेशन चाहता हूँ। तो इसलिए मैंने इसको एग्रीगेट किया, एग्रीगेट करने के बाद मैंने हैज रिलेशन लगा दिया सब्जेक्ट के साथ। तो इस तरीके से एग्रीगेशन वर्क करती है। तो आई होप आपको समझ आया होगा कि किस तरीके से extended ER Features वर्क करते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जब आप बड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम बना रहे होते हो तो आपको Specialization, एग्रीगेशन ये सब अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए गुड बाय।